कावड यात्रा के दौरान प्रतिबंदित होंगे जमीन से 12 फिट उंचे तेज धुनी यंत्र आपको बताद कि कावड यात्रा में तेज धुनी यंत्र पर होड़न करने वालों पर इस बार सकती बढ़ती जाएगी मुख्य मंतुरी के आदेश के बाद पच्छमी उत्र परदेश के तमाम जिलों में 12 फिट से उंचे तेज धुनी यंत्र कावड यात्रा के दौरान नहीं बजाए जा सकेंगे इस संबंद में आदेश प्राप्त होने के बाद S.P. ने सव्यदिकारियों वैथाना प्रिबारियों को निर्देशित कर दिया है अब तक करीब 150 तेज धुनी यंत्र संचालकों को नोटी जारी कर इस संबंद में जानकारी दे दी गई है भारते नियाई साहिता यानी BNS की धारा 292 के तैमानक के विरुदु तेज धुनी यंत्र बजाने पर एक हजार रुपे जुर्माने का प्राफदान है वहीं दूसरी बार इस अपरात्यों करने पर धारा 293 के तहत आरुपियों को 5000 रुपे जुर्माना देने के साथ 6 महा के लिए जेल भी जाना पड़ सकता है सावन मास में 22 जुलाई से कावण यात्रा परम होगी इसमें भक्ती में सरोबर शिव भक्त मंदिरों तक पैदल यात्रा करते हैं इस दौरान तेज दोनी यंत्र पर धार्मिक भजन और संगीत बजाया जाता है लाओड स्पीकर तेज दोनी यंत्र से तेज संगीत बजाने वे नारेवाजी करने से तनाव उत्पन होने की प्रबल संभाव ना बनी रहती है मेरेट में पिछली कावड यात्रा के दोरान तेज दोनी यंत्र पर बैटे कुछ शिव भगतों के उपर से गुजर रही हाई टेंशन लाइन की चपेट में आ गए थे हापुड के अपर पुलिस सदिक्षक ने कावड मार्गो का निरिक्षन किया साथी उन्होंने बताया कि सरकिलवार सीओ वेठानेदार अपने अपने शेत्र में तेज दोनी यंत्र संचालकों के साथ बैटक करेंगे उन्हें नए नियम की जानकारी दे कर उलंगन करने पर कारवाई के बारे में भी जानकारी दी जाएगी किसी भी आलत में आदेश का उलंगन नहीं किया जाएगा फिलाल के लिए इतना ही ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए हाप उढल चुन